दुनिया भर में कोरोना वायरस की दहशत फैलने की वजह से देश भर में जारी किया गया लॉकडाउन, लेकिन लॉकडाउन में लोगों को तमाम बड़ी से बड़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ा। ऐसे में बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज लगातार मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाते हुए भी नजर आए। इसी बीच हमेशा ही फिल्मों में आप सभी को एंटरटेन करते हुए नजर आए, कभी विलन के किरदार में तो कभी लीड एक्टर के किरदार में। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर sonu sood के बारे में। sonu sood लगातार प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक सुरक्षित पहुँचाने में मदद कर रहे हैं। वहीं लगातार sonu sood मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाए हुए हैं। लेकिन अब sonu sood के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि sonu sood बहुत ही जल्द अब तक के अपने तमाम अनुभवों को लेकर एक किताब लिखने जा रहे हैं। इस बात का खुलासा खुद sonu sood ने किया है। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि रिपोर्ट्स के मुताबिक सामने आया है कि सोनू इस किताब में अपने बचपन से लेकर अब तक के सफ़र पर विस्तार से लिखते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ प्रवासी मजदूरों को घर भेजने के अपने अनुभव पर भी विशेष तौर पर बताते हुए नजर आएंगे। सोनू ने हाल ही में अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि इस किताब में मेरे पंजाब से मुंबई आने तक के सफ़र, यहाँ पर आने के बाद मुझे किन किन तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा, किन किन लोगों से मेरी मुलाकातें हुई और एक एक्टर बनने के लिए मैंने किस तरह का संघर्ष किया और ज़िंदगी को जिया। साउथ इंडियन मूवीज़ में उनकी एंट्री, इन तमाम पहलुओं पर sonu sood प्रकाश डालते हुए नजर आएंगे। जी हाँ, जहां एक और sonu sood लगातार लोगों की मदद कर रहे हैं, तो वहीं अब sonu sood ने एक बड़ा सरप्राइज दे दिया है अपने फैंस को। साथ ही साथ आपको बता दें कि सोनू ने कहा है कि कोविड-19 आने के बाद मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आया। जब लोग डर डर के मारे घर पर बैठे हुए थे, तो ऐसे समय में मैंने निश्चय किया कि मैं घर से निकलकर लोगों की मदद करूंगा। ऐसे में मैंने किस तरह से लोगों को उनके घरों तक पहुंचाने की कोशिश की, किस तरह उन्हें अपने घरों तक पहुंचाने के लिए मुझे तमाम परेशानियां झेलनी पड़ी, जैसी तमाम बातें इस किताब में लिखी जाएंगी। साथ ही साथ आपको बता दें, इस किताब का नाम और इसके प्रकाशन की तारीख फिलहाल अभी सामने नहीं आई है। इस किताब में देश भर में फंसे लोगों की मुश्किलों, भरी दास्तान का जिक्र किया जाएगा। लॉकडाउन के दौरान लोग अपने घरों में पहुंचने को लेकर बेताब थे। किसी के पिता का एक्सीडेंट हो गया था और किसी की मां बीमार थी, कई महिलाएं प्रेग्नेंट थीं। ऐसे तमाम लोगों की कहानियों को मैं रेखांकित करने वाला हूं। इतना ही नहीं, ऐसे कई प्रवासी मजदूर हैं जिनके पहुंचने के बाद आज भी मैं उनसे जुड़ा हुआ हूं। ऐसे सभी रिश्तों को लेकर इस किताब में जगह दी जाएगी। जानकारी के लिए आपको बता दें कि खबरों के मुताबिक कहा जा रहा है कि sonu sood की ये किताब इसी साल अक्टूबर महीने में प्रकाशित हो सकती है और इस तरीके से sonu sood ने खुलासा किया है अपनी इस किताब को लेकर। हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्शकों इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9 news.